Gurudev Suresh Shrimali जी से व्यक्तिगत मिलने के लिए संपर्क करें।
मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के हमारे सभी प्रबुद्ध नवीन दर्शकों, स्वागत है आप सभी का पैसे से पैसा बनाइए इस विशेष कार्यक्रम में। <clears throat> आप लोग अपनी जिंदगी में जिस किसी भी करियर से अपनी जिंदगी चला रहे हैं, जैसे जॉब, बिजनेस या किसी प्रोफेशन से, उससे जो आपको आमदनी मिलती है, उस आमदनी से खर्चा निकालकर जो पैसा बचता है वो आपका धन होता है। उसे इंसान प्रॉपर्टी में लगाता है। कुछ लोग सोना चांदी जेवर में लगाते हैं, कुछ लोग कोई नया बिजनेस शुरू कर देते हैं, कुछ लोग उस पैसे से पैसा बनाने के लिए share market में इन्वेस्टमेंट करते हैं। आपकी बहुत मेहनत की कमाई बहुत सारे लोगों ने share market में बर्बाद कर दी है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने share market में इतना धन कमाया है कि अपने एक्चुअल जॉब और बिजनेस को वो कोसों दूर छोड़ आए हैं और आज प्रॉपर टाइप से share market में काम करते हैं। share market आपके लक पर तो आधारित है ही, लेकिन साथ में आपके इंटेलिजेंस, टाइमिंग, आपकी डिलीवरी, आपका बिल्कुल परफेक्शन और थोड़ा सा उस पर रिसर्च अगर आप कर लें और कुंडली के योग आपके साथ हों तो निश्चित मानिए कि share market आपके लिए बना है। यह मैं पूर्ण विश्वास और एक रिसर्च के आधार पर आपको बता रहा हूं। जिस विश्लेषण को मैं बता रहा हूं उस पर आप पूर्ण रूप से विश्वास कर सकते हैं। बहुत सारे लोग बातें सुनकर share market इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, फिर उन्हें घाटा लग जाता है और आखिरकार वो ये कहते हैं कि share market में सिर्फ नुकसान होता है। ऐसा नहीं है। हर देश में, ज्यादातर देशों में share market ही ये तय करता है कि आपके देश की इकोनॉमी कैसी है। आज सेंसेक्स हो, निफ्टी हो, इस पर हम रोज बात करते हैं, इस पर बड़ी न्यूज बनती है, हर कंपनी के अपने शेयर होते हैं, तो ये खराब कैसे हो सकता है? कोई बेवकूफ बनाने की चीज तो है नहीं, लेकिन आप ही थोड़ी बहुत गलती कर बैठते हैं। इसमें नुकसान के लिए हमें थोड़ा सा प्रॉपर टाइप से गाइडेंस लेने की जरूरत है। आज गाइडेंस में मैं सिर्फ आपका इतना साथ दे पाऊंगा कि आपकी और अपनों की कुंडली का एक बार विश्लेषण जरूर करें, जो मैं आपको धारा प्रवाह से बताऊंगा जिन जिन योगों के बारे में, अगर वो योग आपकी और अपनों की कुंडली में बनते हैं और आप थोड़ा सा मेहनत ढंग से करें तो share market में आप अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। ज्योतिष में share market के लिए सीधे सीधे किसी एक ग्रह की भूमिका न होकर कुंडली के फिफ्थ हाउस को सर्वाधिक इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। जन्म कुंडली के फिफ्थ हाउस को हम संतान और एजुकेशन से जोड़ते हैं, यहां तक तो हमें पता है, लेकिन क्या आपको यह पता है कि शेयर, लॉटरी, स्पेकुलेशन या आकस्मिक धन लाभ, गड़ा हुआ धन मिल जाए, अचानक से लाभ मिल जाए, उसका कारक माना जाता है फिफ्थ हाउस।
इसीलिए share market से जुड़ने या लाभ प्राप्त करने में सबसे पहले तो कुंडली के फिफ्थ हाउस और फिफ्थ हाउस के लॉर्ड का शुभ स्थिति होना बहुत जरूरी है। इसके बाद लाभ स्थान अर्थात कुंडली का इलेवंथ हाउस जो कि इनकम का होता है, उसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है, क्योंकि ठीक सातवां उसका संबंध होता है। क्योंकि किसी भी प्रकार के इन्वेस्टमेंट किए गए धन से आपको लाभ प्राप्त होगा या नहीं, यह आपको इलेवंथ हाउस के आधार पर ही तय किया जा सकता है। शुक्र धन, विलासिता और share market के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आपकी कुंडली में शुक्र ही यह बताएगा कि आपके जिंदगी में share market से कितना लाभ मिलेगा। इसी प्रकार राहु का आकस्मिक धन लाभ या झटके से राहु बहुत धन दे देता है और झटके से आपको बर्बाद भी कर देता है, इसलिए राहु का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। अतः निष्कर्ष, कुंडली में फिफ्थ हाउस और फिफ्थ लॉर्ड बली स्थिति में होने या स्ट्रांग स्थिति में होने से, और फिफ्थ हाउस अगर आठ से लेकर उन्नीस या बीस डिग्री के हैं तो समझ लीजिए कि share market में धन कमाना आपके लिए बाएं हाथ का खेल हो जाएगा। share market से शुभ परिणाम प्राप्त आप कर सकते हैं। इसके अलावा लाभ स्थान यानी इलेवंथ हाउस के लॉर्ड और शुक्र जितनी अच्छी मजबूत स्थिति में होंगे उतना ही लंबा और लंबे समय तक आप share market से लाभ ले पाएंगे। ये तो हुई भूमिका जिससे <clears throat> आपको समझ में आ जाए। अब मैं आपको बता रहा हूं share market में सफलता के कुछ ग्रह योग। अब वक्त आ गया है जब आप कुंडली खोलकर जांच कर लें जो मैं बता रहा हूं। पहला जो शर्त है, यदि कुंडली में फिफ्थ हाउस के लॉर्ड फिफ्थ हाउस में स्थित हो तो share market से जुड़कर लाभ प्राप्त किया जा सकता है। उदाहरण के तौर पर समझिए कि आपकी कुंडली मिथुन लगन की यानी तीन नंबर की कुंडली है, तो फिफ्थ हाउस के लॉर्ड शुक्र फिफ्थ हाउस में तुला राशि में स्वग्रही होकर स्थित हैं, तब यह योग बनता है और ऐसे व्यक्ति को share market में धन लाभ की स्थिति बनती है। अगर उसकी दशा आ रही है, अंतर्दशा आ रही है, गोचर में प्रभाव पड़ रहा है, तो आपको निश्चित रूप से सोच समझ के इन्वेस्टमेंट जरूर करना चाहिए। दूसरा, यदि फिफ्थ हाउस के लॉर्ड स्वग्रही या उच्च राशि के होकर शुभ स्थान में हो तो share market से लाभ प्राप्त कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर समझिए, आपकी मान लीजिए मकर लगन की कुंडली, ये इस वक्त कुंडली आपके सामने दस नंबर की कुंडली बनती है, तो फिफ्थ हाउस के लॉर्ड बनेंगे शुक्र। देखिए दस, ग्यारह, बारह, एक और दो, जहां दो लिखे वो कुंडली का फिफ्थ हाउस है। इसके लॉर्ड शुक्र टेंथ हाउस यानी तुला राशि में स्वग्रही होकर विराजमान हो जाए, जो कि share market के लॉर्ड भी हैं। तो हमने क्या बात की कि फिफ्थ हाउस जो आकस्मिक धन लाभ का है वो कर्म स्थान में चले गए, तब यह योग बनता है और ऐसे लोग मल्टी मिलियनर या मल्टी बिलियनर भी बन सकते हैं। अगली स्थिति, यदि फिफ्थ हाउस के लॉर्ड फिफ्थ हाउस पर दृष्टि डाल दे तो भी आपको share market में सफलता मिल सकती है। जुआ, लॉटरी, शेयर और सट्टे में इंसान को मैंने ऐसा देखा है कि शुरुआत में पहली बार कोई इन्वेस्टमेंट करता है उसको लाभ मिलता है, फिर उसको चस्का लग जाता है, इंटरेस्ट आने लग जाता है, फिर वो बहुत सारे पैसे बर्बाद कर बैठता है। तो हमेशा आपको सोच समझ कर ही चलना होगा।
इस योग को उदाहरण के तौर पर समझिए कि आपकी मान लीजिए कुंभ लगन की कुंडली ग्यारह नंबर की कुंडली है, यह अगर आपकी बनती है तो फिफ्थ हाउस के लॉर्ड बनते हैं बुध। वो इलेवंथ हाउस में <clears throat> धनु राशि में विराजमान हो जाए और बुध की फिफ्थ हाउस पर पूर्ण दृष्टि हो, तब यह योग बनेगा। ऐसा आपकी कुंडली में किसी भी लग्न में बन सकता है और ऐसे व्यक्ति को share market में बहुत लाभ मिलता है। अगला उदाहरण, यदि फिफ्थ हाउस के लॉर्ड टेंथ हाउस में हो और टेंथ हाउस के लॉर्ड फिफ्थ हाउस में हो जाए, यानी परिवर्तन इंटर एक्सचेंज, तो share market से जुड़कर व्यक्ति अपनी जिंदगी के सारे सपनों को साकार कर लेता है। उदाहरण के तौर पर समझिए, मान लीजिए कि आपकी कन्या लगन की कुंडली है, ये छह नंबर की कुंडली आपको दिख रही है, तो फिफ्थ हाउस के लॉर्ड बनेंगे शनि। यहां पर जहां दस नंबर लिखे हैं शनि बनते हैं, शनि टेंथ हाउस में चले जाए, वो भी मिथुन राशि में, और टेंथ हाउस के लॉर्ड बुध फिफ्थ हाउस में चले जाए तो यह योग बनेगा। ऐसे व्यक्ति को इस दशा में या अंतर्दशा में या गोचर में जब फिफ्थ हाउस पर इफेक्ट पड़े तो इंसान को share market में जरूर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। फिफ्थ हाउस अगर आपका बली है, जैसे मान लीजिए कि सैटरडे और शनि, शनि और रवि, इन दो के अलावा कोई भी ग्रह है, क्योंकि share market जो है वो मंडे से फ्राइडे तक खुलता है और सुबह सवा नौ बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक यह कार्यक्रम चलता है। तो आपको यह भी देखना होगा कि आपकी कुंडली में फिफ्थ हाउस अगर चंद्रमा से लेकर शुक्र तक कोई भी है, इस वार के बीच में आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। दूसरा, चौघड़िया देख लेना चाहिए जो आ, हर दो घंटे में, क्योंकि टोटल बारह लगन बनते हैं और चौबीस घंटे होते हैं, तो हर दो घंटे में एक लगन चेंज हो जाएगा। उसको भी अगर आप माइन्यूटली वॉच करने लग जाएं तो निश्चित मान लीजिए कि घर बैठे माला माल बनने का योग बन जाएगा। यदि फिफ्थ हाउस के लॉर्ड इलेवंथ हाउस में और इलेवंथ हाउस के लॉर्ड फिफ्थ हाउस में हो तो व्यक्ति को पैसा रखने की समस्या हो जाती है share market में। लेकिन मैं बार बार आपको एक एग्जाम्पल जरूर देता हूं कि आपको पूरा रिसर्च और सोच समझ के करना होगा। उदाहरण के तौर पर समझिए, अगर आपकी सिंह लगन की कुंडली यानी पांच नंबर से कुंडली शुरू होती है तो फिफ्थ हाउस के लॉर्ड बनते हैं देवताओं के गुरु बृहस्पति। वो इलेवंथ हाउस में चले गए, मिथुन राशि में स्थित होंगे और इलेवंथ हाउस के लॉर्ड बुध फिफ्थ हाउस में आ जाएंगे, तो इंटर एक्सचेंज हो गए। तब यह योग बनेगा परिवर्तन rajyog और इंसान को share market में खुद का पूरा का पूरा सिस्टम भी लगा सकते हैं और ऐसे व्यक्तियों को लाभ मिलता है। अगला उदाहरण, फिफ्थ हाउस की लॉर्ड और सेकंड हाउस के लॉर्ड का राशि परिवर्तन भी share market में अच्छा खासा मुनाफा देता है। सेकंड हाउस जो कि धन का होता है और फिफ्थ हाउस आकस्मिक धन लाभ का होता है, इसका एक्सचेंज। तो उदाहरण के तौर पर समझिए, मान लीजिए आपके मिथुन लगन की कुंडली है तो फिफ्थ हाउस के लॉर्ड शुक्र बनेंगे, वो शुक्र सेकंड हाउस में कर्क राशि में विराजमान होंगे और सेकंड हाउस के लॉर्ड चंद्रमा यहां पर आपके फिफ्थ हाउस में आ जाए, तो ये शुक्र और चंद्रमा का एक्सचेंज हो गया। और वैसे भी शुक्र और चंद्रमा की युति अगर आपकी कुंडली में कहीं पर भी है, आपको लाभ आकस्मिक मिलेगा ही मिलेगा और ऐसे व्यक्तियों को share market से लाभ जरूर मिलता है।
अगला उदाहरण, सातवां उदाहरण है कि नाइन्थ हाउस के लॉर्ड, जो भाग्य का घर होता है, क्योंकि भाग्य के बिना तो आप धन कमा नहीं सकते हैं, कोई भी काम भाग्य के बिना लगभग असंभव है। आप कर्म से लाभ मिल सकता है, भाग्य का तड़का लग जाए तो मजा आ जाएगा। तो नाइन्थ हाउस के लॉर्ड फिफ्थ हाउस में और फिफ्थ हाउस के लॉर्ड नाइन्थ हाउस में चले जाएं तो भी इंसान को share market से अच्छा खासा मुनाफा मिल सकता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि फिफ्थ तो share market का भाग्य स्थान का वो है, लेकिन ये दोनों त्रिकोण हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनमें अगर एक स्थिति और भी हो जाए कि लग्नेश, पंचमेश और भाग्येश की युति कहीं पर भी हो जाए तो भी इंसान को लाभ मिलता है। उदाहरण के तौर पर समझिए, आपकी धनु लगन की कुंडली है तो नाइन्थ हाउस के लॉर्ड सूर्य बनेंगे भाग्येश, वो मेष राशि में स्थित हो जाए यानी पंचम स्थान में, और फिर फिफ्थ हाउस के लॉर्ड मंगल नाइन्थ हाउस में चले जाएं तो सूर्य मंगल का परिवर्तन rajyog बनता है, बन जाएगा। तो ऐसे व्यक्ति को share market में बहुत लाभ मिलता है। और share market में अगर आपको लाभ मिल जाए तो आपको मजे ही मजे है, क्योंकि एक तो सैटरडे संडे की छुट्टी, सवा तीन बजे आप अपने ऑफिस से बिल्कुल फ्री और आप पूरा आनंद ले सकते हैं अपने जीवन का। लेकिन इतना आसान ये नहीं है, इसमें बहुत हार्डवर्क और लक की जरूरत है। लोग कहते हैं कि share market में कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती, ये सरासर गलत बात है। हर काम में मेहनत करनी पड़ती है, किसमें दिमाग होता है तो किसमें फिजिकल मेहनत होती है। अगला उदाहरण, यदि शुक्र स्वग्रही या उच्च राशि के हों तथा फिफ्थ हाउस के लॉर्ड जो है वो केंद्र या त्रिकोण में हो तो भी share market में अच्छी खासी सफलता मिल सकती है। उदाहरण के तौर पर समझिए, आपकी वृषभ लगन की कुंडली है, यानी दो नंबर से आपकी कुंडली शुरू होती है और लग्न में शुक्र स्वग्रही होकर स्थित हो और फिफ्थ हाउस के लॉर्ड बुध फिफ्थ हाउस पे हो, तब यह योग बनेगा और ऐसे व्यक्ति को share market से लाभ बहुत बड़ा मिल सकता है। ये कुछ मैंने एग्जाम्पल्स आपको दिए हैं। इन एग्जाम्पल्स में शुक्र, Shani, second house, eleventh house, ninth house और फिफ्थ हाउस का स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है। इसके अलावा भी कुछ योग बनते हैं, लेकिन मेन यही योग बनते हैं। अब मान लीजिए <clears throat> कि आप लोग share market का काम कर रहे हैं, मुनाफा मिल रहा है, तो निश्चित रूप से आपका शुक्र बलवान होगा। तो हीरा आपको जांच पड़ताल करके जरूर पहनना चाहिए। हीरे में लोग बहुत कंजूसी करते हैं, छोटे छोटे बहुत सारे हीरे बनवा के पहन लेते हैं, वो टच तो होते नहीं है, तो फैशन है वो। तो टच होने वाला हीरा होना चाहिए। आज नहीं पहने तो अमेरिकन डायमंड पहनिए, जब पहन सकते हैं तो बढ़िया सवा कैरेट, दो कैरेट, दस दस कैरेट के भी लोग हीरे पहनते हैं। श्री सूक्त का पाठ लक्ष्मी के लिए जरूर करें। साथ में एक से चौदह मुखी रुद्राक्ष या एक, पांच और नौ मुखी रुद्राक्ष, एकल शक्ति का इस श्रीयंत्र का कवच बनता है, उसे गले में धारण करें इसके साथ। और शुक्र के ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमः मंत्र के जाप करें। सफेद वस्तुओं का दान करें। share market में जितना पैसा कमाते हैं उसका पांच परसेंट, दस परसेंट जो आपके सामर्थ्य है उतना पैसा आप अलग से निकाल के रखिए, जो कि आप उन लोगों को दान करें, उन लोगों की मदद करें जिनका खुदा ने भी मदद नहीं की है। हो सकता है खुदा के ही हम बंदे हैं जो हम उनकी मदद कर सकें।
यह सब कुछ करने से निश्चित रूप से आपको share market में लाभ ज्यादा और हानि कम होगी। मैंने अपनी तरफ से पूरी रिसर्च और कोशिश की है कि आपको बेहतर ढंग से इस बात को समझा सकूं। अगर आपकी कोई समस्या है तो आप हमें लिख भेजें या फिर हमारे कमेंट्स कर सकते हैं। जोधपुर कार्यालय में संपर्क करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। मुझे पूरा विश्वास और उम्मीद है कि आप इस आकस्मिक धन लाभ को जरूर प्राप्त करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। मुझे अपनी वाणी को यहीं विराम देने के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार।
Gurudev Suresh Shrimali जी से व्यक्तिगत मिलने के लिए संपर्क करें।
उनतीस जून दिल्ली 4004 3004, 30 जून व 1 जुलाई कोलकाता 9831602512, 5 और 8 जुलाई मुंबई 9324272446, 6 7 जुलाई दुबई 9715082830 24।
श्री गुरुदेवे नमः, श्री गुरुदेवे नमः, वंदना तेरी हम गाएँ।
आध्यात्मिक चिंतक Gurudev Suresh Shrimali को आध्यात्मिक संस्कार उनके पिता व गुरु कर्मकांडी तथा 250 से भी ज्यादा पुस्तकों के लेखक पंडित राधा कृष्ण श्रीमाली जी द्वारा विरासत में प्राप्त हुआ। पिछली जनरेशन से उनका परिवार इस पवित्र कर्म से जुड़ा रहा है। Gurudev Suresh Shrimali स्वयं लगभग पिछले 18 सालों से भारत सहित विश्व के 52 देशों में आध्यात्म पर विशेष कार्यक्रम दे चुके हैं एवं लाखों शिष्यों और साधकों की समस्याओं का समाधान कर चुके हैं। श्रीमाली जी अपने Graho Ka khel टीवी कार्यक्रम से साधकों को वो सारी जानकारी देने का प्रयास कर रहे हैं जो उनके जीवन को सरल और शांत बना सके। श्रीमाली जी Graho Ka khel नाम से हिंदी और द गेम ऑफ प्लैनेट नाम से इंग्लिश यूट्यूब चैनल का प्रसारण कर रहे हैं, जो कि आज करोड़ों लोगों की पसंद बन चुका है। Graho Ka khel नाम से मासिक पत्रिका, जो कि एक संपूर्ण आध्यात्मिक पत्रिका है, उसका प्रकाशन भी निरंतर किया जा रहा है। जन कल्याण और समाज में फैली कुरीतियों को दूर करने तथा जरूरतमंद की मदद करने का कार्य भी आध्यात्मिक साधना सिद्धि ट्रस्ट द्वारा करते आ रहे हैं।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0291-2432625, 9829026625, 8955896625। Email info at the rate Graho Ka Khel dot com dot I N, website W W W dot Graho Ka Khel dot com dot I N.